यूपी के एटीएस ने दोबारा से सीमा को ले लिया है अपने हिरासत में और उनसे पूछताछ स्टार्ट हो गई है। जब मैं फर्स्ट टाइम वीडियो बना रहा था ना कैमरे के आगे, तो मैं आधे घंटे तक मैं अपनी नाक में उंगली मार के कैमरे को देख रहा था कि भाई क्या बोलूं यार। देखें, जिंदगी में अगर आप पहली बार कैमरे के आगे आओगे ना तो आप बड़े जो है वो कंफ्यूज हो गए। मैं कहता हूं सीमा तो भाई ऐसे पर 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 जवाब दे रही है हर मीडिया चैनल को।
पाकिस्तान से आई seemahaider पर यूपी एटीएस का शिकंजा कस गया है। एटीएस की टीम ने सीमा को हिरासत में भी ले लिया। अब सीमा से पूछताछ की जाएगी, कैसे वो पाकिस्तान से दुबई और नेपाल होते हुए भारत पहुंची। उस
तो भाई इतने दिनों से जो मैं आप लोगों से बोल रहा था, आप लोगों को मजाक सूझ रहा था, आप लोगों को लग रहा था कि ये पठान जो है सिर्फ वीडियो बना रहा है, इसका मकसद कुछ नहीं है। भाई मेरा मकसद ही यही था कि भाई सचिन से हमें कोई दिक्कत नहीं है, सचिन के प-, पापा से भी कोई दिक्कत नहीं है। देखिए सचिन से ज्यादा सचिन का पापा बड़ा उतावला हो रहा है, वह मैं अपनी बहू को घर के बाहर जाने नहीं दूंगा। और जो आप लोगों ने सुना कि दरवाजा बंद, घर में कोई नहीं, तो वो सचिन के पापा जो है वो किसी मीडिया को इजाजत नहीं दे रहे कि वो उनके घर जाए या कोई वीडियो वगैरह बनाए। ठीक है, मैं मानता हूं कि मीडिया वाले नाक में दम कर देते हैं, जैसे कि आप जलेबी खा रहे हो और आपके ऊपर एक मक्खी घूम रही है जो आपके कहीं भी आके बैठ जाती है, तो वैसे ही मीडिया वालों ने नाक में दम कर दिया था सचिन के घर वालों के। लेकिन बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि pathan bhai आपके वीडियो से हमें समझ नहीं आ रहा है कि आप सीमा को सपोर्ट कर रहे हो या फिर ये बोलने की कोशिश कर रहे हो कि सीमा को भेजना चाहिए। देखो भाई, मैं एक खुली किताब हूं, मेरा जो भी कहना होता है वो साफ-साफ होता है, चाहे वो किसी के खिलाफ हो। आपको पता है मैंने किसी को नहीं बख्शा, मैंने किसी को भी नहीं बख्शा, मैंने सबके ऊपर वीडियो बनाई है, भले कहीं का भी हो, तालिबान हो, अफगानिस्तान हो, हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो। देखिए मैं वही बात करता हूं जो सच बात होती है। देखिए सीमा का हिंदुस्तान में रहना मुझे कोई दिक्कत नहीं, सीमा का हिंदुज्म में कन्वर्ट होना मुझे कोई दिक्कत नहीं, सीमा का सचिन के साथ शादी रचाना मुझे कोई दिक्कत नहीं, सीमा का पाकिस्तान छोड़ के, अ, हिंदुस्तान आना मुझे फिर भी कोई दिक्कत नहीं। मुझे कुछ बातों पे ऑब्जेक्शन था, मुझे कुछ बातों पे जो मैं वीडियोस कंटिन्यू बना रहा हूं, जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं, उसका मकसद ये है। देखें सबसे पहले भाई ऐसा क्यों होता है कि दुबई जाती है, दुबई से नेपाल जाती है, नेपाल से वो हिंदुस्तान में आती है इलीगल तरीके से। ये चीज गलत है, ये चीज गलत है। ये इसलिए भी गलत है क्योंकि भाई ये बात मीडिया में दुनिया के कोने कोने तक पहुंच गई। ऐसा तो कल को कोई भी उठ, उठ के आ सकता है, कोई भी आ जाएगा ऐसे कल इस तरीके से। सबसे पहले ये चीज गलत है जो मैं बार-बार वीडियो बना के इस बात का जिक्र कर रहा हूं कि ये चीज गलत है। और दूसरी बात जो मैंने पहले वीडियो में कही थी कि यह फैसला सरकार का है और सरकार इन्वेस्टिगेशन करेगी, लेकिन समझ में यह नहीं आ रहा था कि कोर्ट से जमानत तो मिल गई थी। चलो ये बात समझ में आती है कि जमानत मिल गई होगी, किसी वजह से किसी बात पे जमानत मिल गई होगी, लेकिन इन्वेस्टिगेशन रुकनी नहीं चाहिए थी। आज यूपी के एटीएस ने दोबारा से सीमा को ले लिया है अपने हिरासत में और उनसे पूछताछ स्टार्ट हो गई है। मैं कहता हूं यार इतना लेट क्यों, चलो कोई बात नहीं, इतना लेट ही सही, लेकिन हुआ तो। अब वो बोल रहे हैं कि हम इनको इनसे पूछताछ पूरी करेंगे। पाकिस्तान से कैसे उन्होंने जो है वो वहां से शुरुआत कैसे की, दुबई कैसे आई, दुबई से नेपाल कैसे आई और नेपाल से हिंदुस्तान कैसे आई, और कौन कौन से कॉल पे, कौन कौन से नंबर पे कॉल किए हैं, कौन कौन सा नंबर यूज किया है, कौन कौन सी बातें हुई है। हाँ, एक चीज याद रखिएगा कि सीमा के फोन से बहुत सारे मैसेजेस यानी कि चैट डिलीट हो गए थे। और डिलीट क्यों हुए? अब वो तो सीमा जब पाकिस्तान से एग्जिट हो भी गई थी, दुबई पहुंची, दुबई से नेपाल पहुंची, तो चैट डिलीट करने की जरूरत क्या थी वहां पर? वहां तो हैदर तो था नहीं, क्या नाम है, खड्डा हैदर है क्या, गुलाम हैदर, गुलाम हैदर तो वहां पे था नहीं, गुलाम हैदर तो सऊदीया में है। तो गुलाम हैदर ना दुबई में था, ना पाकिस्तान में था, ना नेपाल में था, हिंदुस्तान में तो भाई हो ही नहीं सकता कि वो वहां पे हो। तो फिर भाई कैसे हो सकता है कि इनकी चैट डिलीट हो जाती है? और डिलीट इस टाइम पे हुई है जब वो पाकिस्तान से निकली, ये सारा जो वो घूम के आ रही थी, इस समय उसका चैट डिलीट हुआ है। हमारे पास एक वीडियो है दोस्तों, एक रिपोर्ट है जो हम देख रहे हैं जियो न्यूज़ का, क्योंकि उनको आज ही अभी थोड़ी देर पहले उनको यूपी के एटीएस ने जो है दोबारा ले लिया है अपने हिरासत में और वहां पे उनसे पूछताछ की जा रही है। एक छोटा सा रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को सुनिए दोस्तों। देखिए मैं फिर बता रहा हूं, मुझे इस बात की दिक्कत नहीं है कि सीमा हिंदुस्तान क्यों आती है, सीमा सचिन से प्यार क्यों कर बैठती है, सचिन सीमा से प्यार क्यों करता है, और सचिन का जो अब्बा है वो सीमा पर इतना उतावला क्यों हो रहा है कि किसी को इजाज़त नहीं दे रहा और बार बार यही बोल रहा है कि हम कुछ भी कर लेंगे लेकिन सीमा को जाने नहीं देंगे। अरे मैं उनको कहता हूं अंकल जी कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा ठंडा पानी पी लें, सरकार को काम करने दें, सरकार को इन्वेस्टिगेशन पूरी करने दें, उसके बाद सीमा आपके घर भी होगी, आपके लिए खाना भी बनाएगी, धोती भी धोएगी, सचिन के साथ रील भी बनाएगी, बच्चों के साथ खेलेगी कूदेगी, ताजमहल भी जाएगी, सब काम करेगी। लेकिन कहने का मकसद यह है कि जरा सा आराम से सरकार को सरकार का काम करने दिया जाए। हिंदुस्तान को देखें, मैं सचिन की फैमिली जो है वो बड़ी एक मिडिल क्लास फैमिली है। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, हर एक देश के अंदर जो लोग रहते हैं, इसका मकसद ये नहीं होता कि वो अपने देश के बारे में सब कुछ समझते हैं या वो अपने पड़ोसी देश के बारे में सब कुछ जानते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं गुर्बत की वजह से, गरीबी की वजह से, प्रॉब्लम्स, टेंशन की वजह से उनको पता नहीं होता दुनिया में क्या चल रहा है। अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं भाई, मज़े से जी रहे हैं। अगर Facebook देखते भी हैं तो भाई आजकल तो Facebook में ट्रेंड है, मोटी मोटी आंटियां नाचती है उनको देखते हैं, या फिर यूट्यूब देखते हैं तो यूट्यूब में भी यही है, योगा करने के बहाने भाई उल्टे सीधे हरकतें करती रहती है आंटियां, तो वो चीज़ें देखते हैं। ये नहीं देखते कि हमारे देश के आसपास और क्या हो रहा है, हमारा देश कितना आगे जा रहा है, या हमारे देश को आगे जाने से रोकने के लिए पड़ोसी क्या कर रहे हैं। तो सब ऐसा नहीं होते। कहने का मकसद मैं ये नहीं कहना चाहता कि सचिन या सचिन की फैमिली देशभक्त नहीं है। अरे देशभक्त मकसद मेरा वो नहीं है, हो सकता है वो अपनी जिंदगी में बड़े बिजी हो, उनको कुछ नहीं पता, लेकिन समझाना जरूरी है। हम नहीं चाहते कि किसी के ऐसे एरे गेरे उल्टे सीधे प्यार की वजह से हिंदुस्तान को कल को कोई तकलीफ हो, कल को कोई ऐसी बात हो जाए कि भाई एक छोटी से, देखिए लोगों का दिल तो देखें, हिंदुस्तान के लोगों का दिल बड़ा साफ है। ज़्यादातर लोग अभी यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट लोग बोल रहे हैं सीमा बाबी है, वो सीमा को जाने नहीं देंगे। बहुत सारे लोग तो मुझे धमकियां लगा रहे हैं, बहन के टके, जो घर में मच्छर नहीं मार सकते, क्रीम लगा लगा के सोते हैं, वो मेरे को धमकियां लगा रहे हैं सीमा के बारे में कुछ नहीं बोल, हमारी बहू है। अबे जा रहे भाई, मारूंगा एक थप्पड़, निकलेगी अस्सी कलर की टट्टी, तेरे को क्या पता। और फिफ्टी परसेंट जो लोग हैं वो बोल रहे हैं कि भाई हमें, जो मेरे जैसे हैं, क्या हमें सीमा से दिक्कत नहीं है, हमें सचिन से भी दिक्कत नहीं है, हमें यह दिक्कत है कि हिंदुस्तान को तकलीफ ना हो। हम हिंदुस्तान को बचाने के लिए किसी का भी कुर्बानी दे सकते हैं। सीमा जैसे लाखों सीमा ही क्यों ना हो, सचिन जैसे लाखों सचिन ही क्यों ना हो। मैं भी यही कहता हूं, देखिए हर किसी के लिए देश फर्स्ट होता है, धरती पहले होती है, धरती माँ होती है, और माँ के लिए जो है वो हम ये नहीं कर सकते कि प्यार के लिए माँ को कुर्बान कर दें। मैं ऐसा नहीं कर सकता। लोग कर लेंगे भाई, प्यार के लिए माँ को भी कुर्बान कर देते हैं, लेकिन हम उतने अंधे नहीं हैं कि जिस माँ ने हमें जन्म दिया, जिसके कोख में हम पले बढ़े, हम एक प्यार के लिए जो है अपनी, अब ये कहने का मकसद ये है कि धरती माँ होती है, तो सबसे पहले माँ इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए और तब तक नहीं छोड़ना चाहिए जब तक पूरा जो है तसल्ली ना हो जाए सरकार को या यूपीएटीएस को या इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को कि भाई क्या ड्रामा है क्या। मैं तो कहता हूँ ऐसे केसेस में देखें, अगर और कोई देश होते हैं तो वो तो बचपन से लेके हिंदुस्तान में घुसने तक डिटेल दो दिन में निकाल लेते हैं। कोई भी देश हो उनको पता है, वो बंदे भेजते हैं वहां पर, इंटरपोल पुलिस जाती है, इन्वेस्टिगेशन टीमें जाती है वहां पे, पड़ोसी वहां जाके इन्वेस्टिगेशन होता है।
तो मैं कहता हूं कि पूरी तरीके से हिंदुस्तान इसके गांव जाकर बंदे भेजे, हिंदुस्तान के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है कि सीमा जहां रहती थी वहां ये अपनी एक टीम भेजे, वहां इन्वेस्टिगेशन करें, इनके पड़ोसियों से करे, इनके रिश्तेदारों से मिले, बेटे जुले इनवाइट करे, टीवी चैनल्स पे बुलाए, उनको कॉल के जरिए उनके साथ मीटिंगें बनाएं, सारी बातें की जाएं और जो है गुलाम हैदर से जितना हो सके उनसे डिटेल ली जाए। और एक और भी बुकलंडी का था किसका नाम एजाज था, उससे पूरी डिटेल ली जाए। सारा तसल्ली होने के बाद, सब कुछ खत्म होने के बाद सीमा हिंदुस्तान में रहे, सीमा हिंदू रही रहे, कोई बात नहीं। सीमा पूजा करे, सीमा सिंदूर लगाए, सीमा सुतर मंगल पहने, नो प्रॉब्लम दोस्तों, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। हमें दिक्कत इस बात की है कि हिंदुस्तान जो है आज दुनिया के लेवल पे खड़ा हुआ है। हिंदुस्तान आज ऐसा है कि ऊंचाइयों में उड़ रहा है, जैसे चंद्रयान उड़ा है वैसे हिंदुस्तान उड़ रहा है। देश उड़ेगा तो चंद्रयान उड़ेगा, जब देश ही नहीं उड़ेगा तो चंद्रयान कैसे उड़ेगा। तो देश आगे बढ़ रहा है। तो ऐसे हालत में दोस्तों हमको छोटी छोटी चीजों का भी ध्यान रखना चाहिए। पबजी गेम और फिर सीमा और फिर प्यार और फिर एकदम से पटाख से दोस्तों सचिन और फिर यूपी और फिर ये सारी चीजें, ये सब चीजों को इग्नोर करके सबसे पहले देश, उसके बाद सचिन आता है। पहले देश आता है फिर सचिन आता है। देश के लिए तो लाखों करोड़ों जवान कुर्बान हो जाते हैं, तो फिर सचिन क्या है और सचिन की फैमिली क्या हुई और फिर सीमा क्या है और सीमा की फैमिली क्या हुई। तो दोस्तों देश सबसे फर्स्ट है, वही मेरी बात थी। मेरी बातें काफी ज्यादा लंबी हो गई, शायद आप लोगों को बुरी लगे मेरी बातें, कोई बात नहीं। वीडियो देखते हैं, वीडियो में थोड़ा सा सुनवा लेता हूं दोस्तों, इसको सुनिए ताकि लोगों को यकीन हो जाए। बहुत सारे लोग न्यूज़ चैनल नहीं देखते, तो जब मैं दिखाता हूं तो बड़े प्यार से देखते हैं, ये आप लोगों का प्यार है। धन्यवाद दोस्तों। इस रिपोर्ट को देखते हैं।
तो पाकिस्तान से आई सीमा हैदर पर यूपी एटीएस का शिकंजा कस गया है। एटीएस की टीम ने सीमा को हिरासत में भी ले लिया। अब सीमा से पूछताछ की जाएगी, कैसे वो पाकिस्तान से दुबई और नेपाल होते हुए भारत पहुंची, उसकी पूरी जानकारी जुटाई जाएगी। इतना ही नहीं, पूरे सफर के दौरान इस्तेमाल किए गए मोबाइल नंबर और उनकी कॉल डिटेल्स भी अब खंगाली जाएगी। यूपी एटीएस फिलहाल इस वक्त सीमा हैदर को लेकर के गई है। यूपी एटीएस पूछताछ कर रही है। यह खबर इस वक्त सीमा हैदर से जुड़ी हुई। पाकिस्तान से आई सीमा हैदर पर यूपी एटीएस का शिकंजा कसा। एटीएस की टीम ने सीमा को हिरासत में ले लिया है। सीमा से पूछताछ की जाएगी कि कैसे पहले वो पाकिस्तान से दुबई जाती है, फिर नेपाल आती है और उसके नेपाल के रास्ते ये भारत में एंट्री करती है। ये पूरी जानकारी जुटाई जाएगी। उसकी पूरी जानकारी इस वक्त जुटाई जा रही है। दरअसल पूरे सफर के दौरान इस्तेमाल किए गए मोबाइल नंबर और कॉल डिटेल्स भी अब खंगाली जाएगी।
तो दोस्तों ये वीडियो काफी लंबी है, मैंने छोटा सा क्लिप आपको सुनवाया है।
देखें, शक हमें क्यों हो रहा है, मेरे जैसे बहुत सारे लोगों को शक हो रहा है। भाई सीमा जिस तरीके से फर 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 बातें कर रही है ना, जिस तरीके से मीडिया से बातचीत कर रही है ना, यकीन करें दोस्तों कि ऐसा कोई कर नहीं सकता। देखिए मैं वीडियो आज बना रहा हूं, मुझे सात आठ साल हो गए इस फील्ड में। जब मैं फर्स्ट टाइम वीडियो बना रहा था ना कैमरे के आगे, तो मैं आधे घंटे तक मैं अपनी नाक में उंगली मार के कैमरे को देख रहा था कि भाई क्या बोलूं यार। देखें जिंदगी में अगर आप पहली बार कैमरे के आगे आओगे ना तो आप बड़े जो है वो कंफ्यूज होगे, आपके दिमाग में कुछ आएगा नहीं। अगर आपके पास कोई टॉपिक है भी तो आप यार उस टॉपिक को तीन बार पढ़ के समझ के, वीडियो आपसे दस बार गलत होगी, डिलीट करोगे, फिर से बनाओगे। मैं कहता हूं सीमा तो भाई ऐसे पर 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 जवाब दे रही है हर मीडिया चैनल को, मैं आपको बता नहीं सकता भाई। मैं इस बात को मैं मैं बोल रहा हूं ना यार कि मैं जिंदगी में जब मेरी पहली वीडियो थी कैमरे के आगे, एक मोबाइल था, पता नहीं कौन सा था, मैंने उसको अपने आगे रखा और मैं चाह रहा था मैं एक वीडियो बनाऊं, अंदर से एक जुनून था मेरा वीडियो बनाने का। तो मैं जब कैमरा ऑन हुआ ना तो मैं नाक में उंगली डाल के सोच रहा था भाई क्या करूं यार, क्या करूं, क्या करूं। मैं आधे घंटे तक मैं नाक को ऐसे घिसा उंगली से, ऐसे घिसा उंगली से कि भाई मैं आपको बता नहीं सकता कि नाक एक का एक साइड मेरा फूल गया था। तो मैं समझ में नहीं मैं क्या बोलूं। तो भाई देखिए जिंदगी में बंदा जब पहली बार मीडिया के आगे आता है ना, आपने दुनिया में बहुत सारे लोग देखे तो मीडिया के आगे आते हैं एकदम परेशान होते हैं, बड़े शर्मा शर्माए हुए होते हैं, बड़े बड़े जवान, बड़े बड़े मूछों वाले लोग शर्मा जाते हैं कैमरे के आगे, और थोड़ा सा हंस के, शर्मा के, थोड़ा सा रुक के, थोड़ा सा अटक के बात कर। लेकिन सीमा तो ऐसी बातें कर रही है, मां कसम के यूट्यूबरों की बजा के रख दी सीमा ने। दुनिया में जितने भी ब्लॉगर हैं, यूट्यूबर हैं, उन सब की बजा दी सीमा ने। ऐसे पर पर बोल रही है, ऐसे पर पर बोल रही है कि भाई ऐसा तो समझ में नहीं आता कि सीमा का अंदर का इंजन ऐसा है जैसे आप गूगल से बात कर रहे हो, गूगल भी इतना नहीं बोले जितना सीमा बोल रही। तो, तो इसी वजह से हमें डाउट है कि सीमा की पूरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जो है, उसके बाद सीमा का जो भी होगा दोस्तों वो सरकार फैसला करेगी। सरकार का फैसला हमारी सर आंखों पे भाई हमें कबूल है, जो सरकार करेगी जो बात वो हम एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद सरकार बोलेगी किसी की भी रिस्पेक्ट करो तो हम उसकी रिस्पेक्ट करना स्टार्ट कर देंगे। अगर मेरी वीडियो आपके भेजे में घुस रही है या समझ में आ रही है तो मेरे से दोबारा यह सवाल मत पूछना कि आप सीमा के को सपोर्ट कर रहे हो या उसके अगेंस्ट बोल रहे हो। तो मैं ना सपोर्ट कर रहा हूं ना अगेंस्ट बोल रहा हूं। मैं जब तक सीमा के खिलाफ हूं, जब तक सरकार पूरा फैसला नहीं सुना देती। सरकार ने फैसला सुना दिया, सीमा वाइट हो गई, सीमा को कह दिया कि रहने की इजाजत है। उसके बाद भाई मुझे सीमा और या हिंदुस्तान की कोई भी बेटी, मुझे उसका कोई फर्क नहीं होगा, मुझे ऐसा ही लगेगा कि सीमा हिंदुस्तान की ही बेटी है। तो लव you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।